आज का वीडियो इम्पोर्टेंट है because आज हम डिस्कस करेंगे four B H K east face house. Okay, plot size 26 by 51 total में, और कंस्ट्रक्शन भी 26 बाई 51 प्लस एडिशनल जो है रोड। आपके पास प्लान है तो आपको अगर सेंटर लाइन प्लान चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। Mobile number eight zero nine five six one five double one three. Three D cut section interior design चाहिए तो भी आप हमें कांटेक्ट कर लीजिएगा। If you are new please subscribe यार, it's free of cost. Notification उसको बेल आइकॉन को टैप मत करो, you may get disturb. चलो प्लान के बारे में हम डिस्कस करते हैं। 26 बाई 51 4 बी एच के प्लान है ये। एंड इसमें देखो ये आपका वेस्ट फेस, ओके मान लीजिए आपका प्लॉट वेस्ट फेस की तरफ है, बट आप खुद चाहते हैं आपका घर जो है अकॉर्डिंग टू वास्तु के अनुसार ईस्ट फेस की तरफ आपका मेन डोर रहना, वो सब चाहते हैं तो आप वैसा भी बना सकते हैं। जैसा ये यहाँ पर क्या किया गया, इधर से यहाँ तक 26 feet but plus additional 9 feet का जो है रास्ता छोड़ेगा यहाँ पर, सो that इधर से भी you know entrance कर सके, उसके लिए तो जगह दी गई है, इसके लिए भी एडिशनल जगह दी गई है। ओके चलिए अब हम डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ये आपका वरांडा, ये ईस्ट फेस वरांडा, यहाँ से एंटर कर दिए तो आप इसको वरांडा भी कह सकते हैं या फिर एक hall cum sit out area. और यहाँ पे एक बेडरूम दस छः बाय बारह फीट में, ये इधर एक विंडो ले सकते हैं आप, यहाँ पे एक विंडो, इधर से एंटर करें dining area, so dining purpose इधर जगह मिल जाएगा। प्लस कुछ स्टोरेज रखना चाहते तो ये वाला पोर्शन पे जो है आप स्टोरेज के लिए भी जगह ले सकते हैं। एडिशनली सपोज आपको कोई विंडो चाहिए तो इधर five feet by four feet का विंडो लीजिएगा। एंड ये आपका bed ten feet six inch by eleven feet six inch का यहाँ पे एक सेकेंड वाला बेडरूम। प्लस जो घर के अंदर मेंबर्स रहते हैं उनके लिए बाथरूम भी नेसेसरी है, और एक बाथरूम यहाँ पर आ जाएगा, दूसरा जो है स्टेयरकेस के नीचे भी आप और एक एक्स्ट्रा बाथरूम ले सकते हैं। अब बात करते हैं column size nine by fifteen inch का एक कॉलम, इसके अंदर फोर फाइव, इधर एक फाइव टेन हो गया, प्लस एक additional five, total fifteen number of columns के अंदर जो है ये घर का नक्शा। और इसका कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन की बात करें तो Approximate minimum fifteen lakh rupees चाहिए, प्लस हो सकता है उससे ज़्यादा भी, कम से कम पंद्रह लाख रुपए चाहिए इस टाइप का एक घर कंस्ट्रक्ट करना है तो। अब नेक्स्ट यार ये जो कॉलम्स लिए गए ना नाइन बाई एटीन इंच का कॉलम लिए गए, ये जो राउंड सर्कल आप देख रहे हैं ये वाला nine by eighteen inch column, so that इधर आपको एक्स्ट्रा कॉलम लेने का नेसेसरी नहीं पड़ेगा। नहीं तो आप जो एक्स्ट्रा यहाँ पर कॉलम लेके फिर फिजूल का खर्चा करते हैं ना, वो उसको आप अवॉइड करने के लिए नाइन बाई एटीन इंच का कॉलम लेगा। और प्लिंथ बीम के समय क्या करना आप लोग, ये बेसमेंट हाइट पे प्लिंथ ज़रूर डालिए, सो that दीवार का सपोर्ट जो है प्लिंथ के ऊपर मिल सके। ये था। अब हम नेक्स्ट देखेंगे सेंटर लाइन प्लान। यहाँ से आप देख सकते हैं ये सेंटर लाइन प्लान। फर्स्ट देखो एक कॉलम लेना, आउटर जो भी बाउंड्री पॉइंट है वहाँ से फोर एंड हाफ इंच होना। नॉर्मली दीवार जितना साइज रहता है उसका बाई टू करना। नौ इंच का दीवार लेते हैं कॉमनली, यानी कि नौ इंच कब आता, जब टू ब्रिक्स आप यूज़ करते हैं ना, four inch four inch plus बीच में एक इंच का गैप, तब जो है नौ इंच का जाता। सो, इधर जो है गैप मिल जाता आपको, इधर से फोर एंड हाफ फुट, यहाँ से एक कॉलम से लेके यहाँ तक twelve feet six inch plus इसका सेंटर से सेंटर तक इलेवन नाइन, यहाँ से यहाँ तक जो उन्नीस फीट है। अब देखने को आपको ज़्यादा लग रहा है, इसके वजह से क्या है extra nine by eighteen inch का कॉलम, इसलिए तीन इंच और बढ़ा दिया गया कॉलम का साइज। ये एक रीज़न है। आपका कोई रिक्वायरमेंट है, पेड सर्विस अवेलेबल रहेगा। ये फुल व्यू आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और पीडीएफ फाइल चाहिए इसका सेम, तो only five hundred rupees fees, आप पीडीएफ फाइल भी हमसे बाई कर सकते हैं। That's it.